दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि hypertension या High Blood Pressure के मरीजों को कौन-कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए और कौन-कौन सी चीज़ें उनके लिए फ़ायदेमंद होती हैं। तो इस वीडियो मेरे साथ आखिर तक बने रहिएगा। पहले हम बात करेंगे उन खाने वाली चीज़ों के बारे में जो hypertension के मरीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होती हैं और blood pressure को बहुत तेज़ी से बढ़ा देती हैं। और आखिर में दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करूंगा ऐसी कुछ खाने वाली चीज़ें, नेचुरल फूड और नेचुरल प्रोडक्ट्स जिनके इस्तेमाल करने से आप blood pressure को कम भी कर सकते हैं और कंट्रोल तो कर ही सकते हैं। तो दोस्तों आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। एक्चुअल में हम जिस माहौल में रह रहे हैं उसमें हमारा जो सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है या जो हमारा खाने पीने का तरीका है वो इन सब चीज़ों के लिए ज़िम्मेदार है। तो बहुत सारे कारण हैं, लेकिन आज हम फोकस करने वाले हैं सिर्फ खाने पीने वाली चीज़ों को लेके कि वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो blood pressure को बहुत जल्दी बढ़ा देती हैं और जो मरीज़ पहले से High Blood Pressure के शिकार हैं उनके लिए तो ये बहुत ही ख़तरनाक होती हैं। तो दोस्तों आइए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहला जो इसमें भोजन आता है वो आता है दोस्तों फैट, चिकना जिसको कहते हैं। आप घी, तेल, मक्खन, animal fat का जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनके अंदर blood pressure बढ़ने का ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन फैट बॉडी के लिए ज़रूरी भी है क्योंकि जो कोलेस्ट्रॉल है वो फैट से ही बनता है और एक अच्छा कोलेस्ट्रॉल होता है और एक बुरा कोलेस्ट्रॉल होता है। अब दोनों हमें बैलेंस करके रखना होता है। तो खाने में फैट का होना बहुत ज़रूरी है, वो मिनरल्स को एब्जॉर्ब भी करता है। लेकिन अगर आप एक ज़रूरी मात्रा से फैट का ज़्यादा सेवन करते हैं तो ये blood pressure को बढ़ा देता है। उसका कारण क्या है? क्योंकि जब ज़्यादा हम फैट खाते हैं तो जो फैट है वो बैड कोलेस्ट्रॉल की शक्ल में जो आपकी आर्टरीज़ होती हैं, यानी कि वो नसें जो खून को लेके जाती हैं बॉडी पार्ट्स तक, उनके अंदर कुछ डिपॉजिट्स कोलेस्ट्रॉल के जमा होने शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से रास्ता पतला हो जाता है, ब्लड का फ्लो वहाँ पे कम होता है, तो हार्ट को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, इसकी वजह से blood pressure बढ़ जाता है। इसी कैटेगरी में दोस्तों दूसरा भोजन आता है Red Meat. Red Meat जो लोग खाते हैं, यानी कि बीफ, लैम्ब, पोर्क, जो इस तरह के भोजन करते हैं उनमें बहुत ज़्यादा खतरा होता है blood pressure बढ़ने का। तो दोस्तों जैसे ही कोई Red Meat खाता है और जब ये आंतों में पहुंचता है और जब वहाँ पे इसका मेटाबॉलिज्म होता है तो वहाँ पे एक केमिकल निकलता है जिसको ट्राई मिथाइल अमीन एन ऑक्साइड के नाम से जानते हैं, जिसको शॉर्ट फॉर्म में टेमो भी कहते हैं। ये जो केमिकल है ये blood pressure को बढ़ाने का काम करता है। तो जितना ज़्यादा लोग Red Meat खाते हैं उतना उनका blood pressure बढ़ता है।
आप सोच रहे होंगे मैंने नमक का नाम अभी क्यों नहीं लिया, उसकी हम आगे बात करते हैं। लेकिन Refined Sugar जो है वो भी बहुत ख़तरनाक है, ख़ास तौर से High Blood Pressure के मरीज़ों के लिए और ऐसे मरीज़ों के लिए जो बॉर्डर लाइन हाइपरटेंसिव हैं। उसका कारण यह है कि जब ज़्यादा चीनी या शुगर खाया जाता है तो खून में इंसुलिन की मात्रा बढ़ जाती है, और जब इंसुलिन की मात्रा बढ़ जाती है और शुगर की मात्रा भी ज़्यादा होती है तो इंसुलिन की जो रेसिस्टेंस पावर है वो कम हो जाती है, और ऐसा होने से कुछ केमिकल्स रिलीज़ होते हैं जो आर्टरीज़ को सुकोड़ देते हैं, जिसकी वजह से blood pressure बढ़ता है। और जब blood pressure बढ़ता है तो हार्ट अटैक, स्ट्रोक, इन सब का ख़तरा भी बढ़ जाता है, और अगर कोई डायबिटिक है तो ये ख़तरा दो गुना हो जाता है। इसके बाद जो कैटेगरी आती है ऑब्वियसली वो नमक है, क्योंकि नमक भी जो लोग ज़्यादा नमक खाते हैं उनको भी blood pressure का ख़तरा बढ़ता है, और जो खुद पहले से हाइपरटेंसिव हैं वो अगर नमक की ज़्यादा मात्रा लेते हैं तो blood pressure बहुत तेज़ी से शूट कर जाता है। नमक को हालांकि बहुत बड़ा कल्प्रिट माना जाता है blood pressure को बढ़ाने में, लेकिन नमक आपकी मेटाबॉलिक फंक्शंस को मेंटेन करने के लिए भी ज़रूरी है, इसलिए आप नमक थोड़ा खाएं। और अगर हो सके आप अगर सेंधा नमक, जिसको पिंक नमक या लाहौरी नमक के नाम से भी जानते हैं, अगर वो यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है बामुकाबले जो आप सिंपल नमक खाते हैं उसके मुकाबले। तो दोस्तों नमक क्या करता है कि वो किडनी पे जाके इफेक्ट करता है, किडनी से फिल्टर आउट नहीं होता तो वाटर रिटेंशन बढ़ा देता है, जिसकी वजह से blood pressure बढ़ जाता है। तो hypertension के मरीज़ों में नमक और चीनी दोनों की मात्रा पे नज़र रखनी चाहिए कि वो मरीज़ ज़्यादा ना खाए या कम से कम खाए। उसके बाद नंबर आता है दोस्तों डब्बा बंद जो पैक्ड फूड होते हैं उनका। तो जो केमिकली प्रोसेस्ड फूड हैं वो ज़्यादा नुकसानदेह होते हैं। उनमें कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो खुद blood pressure को बढ़ाने का काम करते हैं, और दूसरा जितने भी ये पैक्ड फूड होते हैं उनको स्टेबलाइज करने के लिए जो केमिकल्स होते हैं वो भी blood pressure को बढ़ाने का काम करते हैं। तो इनमें नमक ज़्यादा होता है, मीठा ज़्यादा होता है, तो अपने आप में ये नुकसानदेह होते हैं High Blood Pressure के मरीज़ों के लिए। नेक्स्ट कैटेगरी दोस्तों आती है जो Processed चीज़ेज़ हैं, चीज़ जिसको हम कहते हैं। अगर ये डेयरी प्रोडक्ट से बनाया हुआ या घर पे बनाया हुआ चीज़ है तब कोई दिक्कत नहीं है, उसमें उतना ज़्यादा नुकसान नहीं है। लेकिन अगर ये केमिकली Processed चीज़ है तो वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होता है हमारे शरीर के लिए, blood pressure को बहुत तेज़ी से बढ़ा देता है, क्योंकि इसमें भी फैट की मात्रा और नमक की मात्रा काफ़ी पाई जाती है। तो जैसे Processed चीज़ नुकसान देता है, उसी तरह से बाकी प्रोसेस्ड फूड जो है, जिनको हम फास्ट फूड की कैटेगरी में भी रखते हैं, वो भी उसी तरह से High Blood Pressure के मरीज़ों के लिए बहुत नुकसानदेह है, चाहे वो बर्गर हो, चाहे वो पिज़्ज़ा हो, चाहे वो नूडल्स हो, चाहे वो चिप्स हो। तो इनसे भी इन मरीज़ों को बच के रहने की ज़रूरत है अगर अपने blood pressure को आपको कंट्रोल करके रखना है तो।
नेक्स्ट दोस्तों आता है जो आपके बोतल बंद सूप होते हैं या पैक्ड सूप होते हैं, और इन सूप्स में नमक की मात्रा भी काफ़ी अधिक होती है। तो नमक और मीठा दोनों मिला के आपकी किडनी फंक्शंस को इम्पैक्ट करते हैं। ये केमिकल्स आपकी किडनी फंक्शन को इम्पैक्ट करते हैं, कुछ केमिकल्स रिलीज़ करते हैं जिसकी वजह से आपका blood pressure बहुत तेज़ी से बढ़ता है और hypertension के मरीज़ों के लिए ये जहर का काम करता है। तो मेरी सलाह है कि hypertension के मरीज़ों को इस तरह की चीज़ों से बिल्कुल दूर रखने की ज़रूरत है। नेक्स्ट दोस्तों जो बड़ा कॉमन है, कोल्ड ड्रिंक। कोई मेहमान आता है फटाक से हम कोल्ड ड्रिंक मंगा लेते हैं, लेकिन कोल्ड ड्रिंक भी जो है वो हाइपरटेंसिव या High Blood Pressure मरीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होता है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा शुगर होता है। तो ये क्योंकि शुगर ज़्यादा है तो फिर अगेन वही थ्योरी पे काम करेगा कि वहाँ पे इंसुलिन रेसिस्टेंस हो जाएगा और आर्टरीज सुकड़ने लगेगी, जिसकी वजह से blood pressure बढ़ जाएगा। उसके अलावा दोस्तों अल्कोहल, शराब, ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है blood pressure के बढ़ने का। Blood pressure उन लोगों में बहुत तेज़ी से बढ़ता है जो अल्कोहलिक हैं या शराब बहुत ज़्यादा पीते हैं। हालांकि थोड़ी मात्रा में शराब पीना blood pressure और हार्ट दोनों के लिए फ़ायदेमंद है, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में शराब पीते हैं, एक्सेसिव अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, तो ये blood pressure को बढ़ा देता है। और लास्ट दोस्तों जो है वो है कैफ़ीन। अब आप कैफ़ीन किसी भी तरह से इस्तेमाल करें, कुछ कोल्ड ड्रिंक्स में भी कैफ़ीन होता है और कॉफ़ी के अंदर तो अच्छी मात्रा में कैफ़ीन पाया जाता है। तो कैफ़ीन जो है वो एक इस तरह का केमिकल्स होते हैं कैफ़ीन के अंदर जो blood pressure को बढ़ाते हैं। आपने देखा होगा डॉक्टर को कई बार कि जब किसी का blood pressure कम हो जाता है तो कहता है कि आप एक कप कॉफ़ी पी लीजिए, तो ये एक तरह से दवाई के तौर पे भी काम करता है। कैफ़ीन एक्चुअली जो आर्टरीज़ है उनको सिकुड़ने का काम करता है। जब आर्टरीज सिकुड़ती हैं तो उसकी वजह से प्रेशर बढ़ जाता है, तो ये blood pressure को बहुत तेज़ी से बढ़ाता है। एक कप जो कॉफ़ी का है वो पाँच से सात M M H G blood pressure बढ़ाने के लिए काफ़ी होता है। तो ये तो दोस्तों हमने बात की कि ख़राब भोजन कौन-कौन से थे High Blood Pressure के मरीज़ों के लिए। अब बात कर लेते हैं कि वो अच्छे भोजन कौन-कौन से हैं जिनको खाने से blood pressure को कंट्रोल किया जा सकता है या उसको कम भी किया जा सकता है। तो दोस्तों इस कैटेगरी में आते हैं बहुत सारे फ्रूट्स। तो जितने भी सिट्रस फ्रूट्स हैं या रसीले फल हैं वो blood pressure को कम भी करते हैं और उसको मेंटेन भी करके रखते हैं। सिट्रस फ्रूट हैं जैसे संतरा है, नींबू है या अंगूर है, अनार है, इस तरह के फल काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। चेरीज़ भी काफ़ी फ़ायदेमंद करती हैं। तो ऐसे फल जिनसे पेशाब ज़्यादा है वो भी blood pressure को कम करते हैं और मेंटेन करने का काम करते हैं। एप्पल हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है और blood pressure को भी मेंटेन करता है। उसके अलावा पिस्ता, खुबानी, ये अच्छे माने जाते हैं blood pressure के मरीज़ों के लिए। उसके अलावा दोस्तों जितनी भी हरी सब्जियां हैं, जितनी ज़्यादा हरी सब्जियां खाई जाएं, चाहे उबाल के खाएं या सब्ज़ी बना के खाएं, वो blood pressure को कंट्रोल करती हैं, क्योंकि उनमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और उसमें कुछ एंटी हाइपरटेंसिव प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। तो जितने भी blood pressure के मरीज़ हैं उनको हरी सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। उसके अलावा ककड़ी, खरबूजा, तरबूजा, ये सारे फल क्योंकि ये डायरेटिक के तौर पे भी काम करते हैं, blood pressure को मेंटेन करते हैं और कम भी करते हैं। और जो इनके बीज होते हैं, ख़ासतौर से खरबूज और तरबूज के जो बीज होते हैं, इनके अंदर कुछ केमिकल एल्कलॉइड्स पाए जाते हैं जो हार्ट को बहुत अच्छा फ़ायदा देते हैं और blood pressure को स्लो करते हैं, लोअर डाउन करते हैं, मेंटेन करके रखते हैं। तो आप ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों दालें, बीन्स, कद्दू, इस तरह की सब्जियां भी high blood pressure के मरीज़ों के लिए बहुत अच्छी मानी जाती हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, अपने खाने में आप नमक को जितना कम रखेंगे, खाना है, बंद नहीं करना है, लेकिन कम खाना है। और अगर आप पिंक साल्ट या सेंधा नमक या लाहौरी नमक इस्तेमाल करते हैं तो ये blood pressure को मेंटेन भी करता है, कंट्रोल भी करता है। लेकिन जो सादा नमक है वो blood pressure को बढ़ाने का काम करता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, ये जानकारी आपके काम की रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, ख़ास तौर से उन लोगों को जो हाइपरटेंसिव हैं या जिनकी फैमिली में high blood pressure के मरीज़ हैं या जो डायबिटिक मरीज़ हैं, उनको भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। Thank you.